नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए डेट है 31 जनवरी, The Hindu current affair में आपका स्वागत है। लीजिए स्टार्ट करते हैं। देखिए गाइज, आप सभी को पता है कि जो यूपी का ऑर्डिनेंस आया था कन्वर्जन वाला, ठीक है, वो काफ़ी न्यूज़ में है। तो आज न्यूज़ में इस वजह से है कि किसी ने आरटीआई आरटीआई फाइल किया और उस आरटीआई के लिहाज से पता चला है कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने कहा है कि हमें अभी तक वो जो ऑर्डिनेंस है वो प्राप्त नहीं हुआ। अब सवाल उठता है कि क्या सारे जो भी कानून अगर कोई स्टेट बनाता है तो क्या वो प्रेसिडेंट के पास एसेंट के लिए जाते हैं? ऐसा नहीं है। सारे कानून जो बनाते हैं उसका ऐसा इशू नहीं है कि सारे प्रेसिडेंट के पास भेजे जाएंगे। ओनली those जो रेपुग्नेंट हैं टू सेंट्रल लॉज, मतलब कुछ ऐसे कानून हैं जो चैलेंज करते हैं सेंट्रल नेशनल पॉलिसी को या फिर चैलेंज करते हैं लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को, ठीक है, तो उनको भेजा जाता है प्रेसिडेंट के पास, ठीक है गाइस। तो आर्टिकल 213 क्या कहता है? ये पावर है, ये गवर्नर की पावर है कि वो ऑर्डिनेंस लेके आता है। कब लेके आता है? देखिए, चाहे गवर्नर हो चाहे राष्ट्रपति हो, ऑर्डिनेंस तब लेके आते हैं जब सेशन, जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं होती तब राष्ट्रपति लेके आता है, राष्ट्रपति के द्वारा ऑर्डिनेंस के लेके आया जाता है, ठीक है। और जब स्टेट की जो असेंबली है वो अगर सेशन में नहीं होती है तो उस टाइम पे फिर गवर्नर लेके आता है। तो देखिए गवर्नर का अपॉइंटमेंट कौन करता है? आप सभी को पता है, राष्ट्रपति करता है। Article appointment of governor article one double five, एक सौ पचपन में आता है। तो देखिए जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं वो बिल्कुल पता होना चाहिए। वन डे एग्जाम या पीसीएस एग्जाम में सीधा आर्टिकल पूछ लेते हैं कि कौन सा क्या आर्टिकल किसको रिलेट करता है, कहां से क्या बिलोंग करता है, ठीक है गाइज। नेक्स्ट अगर गाइज देखिए हम बात करें अगर प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम के बारे में, तो देखिए ये जो स्कीम है ये बूस्ट करने के लिए है डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग। अब बात करें इसके न्यूज़ में तो देखिए एक बहुत बड़ा आर्टिकल छपा है कि China still largest source of critical imports for India. अब देखिए हमारा देश जो भारत प्यारा देश है वो क्या क्या इंपोर्ट करता है, तो देखिए अगर ज़्यादा अगर तादाद की बात करें तो जो फार्मास्यूटिकल और इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर की बात करें तो हम ह्यूजली डिपेंडेंट हैं चाइना के ऊपर, ठीक है गाइज। इसी वजह से ये स्कीम थोड़ा न्यूज़ में है तो थोड़ा पता होना चाहिए। नेक्स्ट अगर बात करें तो देखिए साइंस एंड टेक का जो पोर्शन है आज संडे का The Hindu का, तो उसमें न्यूट्रिनोज के बारे में बताया गया है थोड़ा। अब देखिए न्यूट्रिनो क्या होते हैं, सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन के जैसे सिमिलर होते हैं। इलेक्ट्रिक चार्ज चार्ज की अगर बात करें तो इन पे नहीं होता है, इनका जो मास है वो बिल्कुल स्मॉल होता है, ना के बराबर होता है, और इनको ऑलमोस्ट डिटेक्ट करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है, ठीक है गाइस। तो इसी वजह से ये न्यूज़ में है। अब देखिए एक सुपरनोवा भी होते हैं। सुपरनोवा क्या होते हैं? देखिए जब कोई स्टार होता है, जब कोई स्टार होता है उसकी जो एंडिंग ऑफ लाइफ साइकिल, मतलब जब उसका एंड होना होता है लाइफ साइकिल का, वो स्टार का, तो उस टाइम पे क्या होता है, एक बहुत जबरदस्त लार्जेस्ट एक्सप्लोजन होता है, ठीक है, उसी को कहा जाता है सुपरनोवा।
नेक्स्ट अगर गाइज हम बात करें तो देखिए सी ए एफ ई ये टर्म है, ये क्या है, किससे रिलेटेड है, न्यूज़ में है ये। तो देखिए कॉर्पोरेट एवरेज फ्यूल इकोनॉमी है, सरकार ने अभी बात की है, सरकार ने अप्रूवल कर दिया है जो ग्रीन टैक्स के बारे में, ठीक है। तो अब ग्रीन टैक्स की अगर बात करें तो आप सभी को हम ऑलरेडी डिस्कस भी कर चुके हैं। तो देखिए ग्रीन टैक्स की जो पॉलिसी है वो अभी लागू नहीं होगी, 2022 में वो लागू होगी, ठीक है। और ज़रूरी इसलिए बन जाता है क्योंकि ग्रीन टैक्स एनवायरनमेंट के लिए तो बहुत ज़रूरी होता है। देखिए ये जो टैक्स है ये ऐसे व्हीकल पे लगाया जाएगा जो कमर्शियल व्हीकल की बात करें तो जो आठ साल के आसपास जिनका टाइम हो चुका है, और अगर पर्सनल व्हीकल की बात करें तो वो पंद्रह साल के बाद अगर हैं तो उनके ऊपर, ठीक है गाइस। अब देखिए ऐसे कौन से क्या व्हीकल हैं जिनको एग्जेम्प्ट किया जाएगा इस टैक्स से, तो वो देखिए ट्रैक्टर हैं, हार्वेस्टर हैं, टिलर्स हैं जो खेतों में, खेतों में कामकाज के लिए ऑलमोस्ट यूज में लाए जाते हैं, या फिर हाइब्रिड इलेक्ट्रिक और एथेनॉल, एलपीजी, सीएनजी से पावर्ड जो व्हीकल होते हैं उनको एग्जेम्प्ट किया जाएगा। अब सवाल उठता है क्या कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट व्हीकल जो है क्या उसको भी एग्जेम्पशन मिलेगा? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन उस पर थोड़ा कम लगेगा टैक्स, ठीक है। अब सरकारी जो व्हीकल हैं उनके ऊपर भी टैक्स लगेगा, ऐसा नहीं है कि उनको भाई इसके दायरे से बाहर कर दिया जाए, ठीक है गाइज। दूसरा अगर बात करें तो देखिए एवरेज फ्यूल कंजम्पशन, ये भी एक स्टैंडर्ड है कि एवरेज फ्यूल कंजम्पशन क्या कुछ हो। तो ये देखिए ये जो स्टैंडर्ड है ये गिवन बाय पावर मिनिस्ट्री, ठीक है। और पावर मिनिस्ट्री में कौन सा क्या department, B double E, bureau of energy efficiency. इसके ऊपर देखिए रिसेंटली तो नहीं पूछा गया, लेकिन पहले चार पाँच साल की अगर बात करें तो यूपीएससी के द्वारा पूछा जा चुका है, ठीक है। तो ऐसे जो भी चीज़ न्यूज़ में है, जो भी स्टैंडर्ड है, है ना, वो बहुत ज़रूरी बन जाते हैं एग्जाम के लिए। नेक्स्ट अगर बात करें गाइज तो क्यूएड फिर से न्यूज में है। क्यूएड आप सभी को पता है, ठीक है। क्यूएड क्या है? क्यूएड एक ग्रुप है जिसमें कौन-कौन शामिल है, जिसमें इंडिया है, है ना, ऑस्ट्रेलिया है, जापान है, और कौन है आप सभी को पता है, यूएसए, ठीक है। तो नई सरकार बनी है, उन्होंने भी कहा है कि हम इसको आगे बढ़ाएंगे क्यूएड को, ठीक है, इसकी फॉर्मेशन को हम आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। आप देखिए होलोंग वन, ये एक चाइना का न्यूक्लियर रिएक्टर है, तो चाइना इसको, ये एक थर्ड जनरेशन रिएक्टर है चाइना का, ठीक है। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो भी न्यूज़ में रहती है एग्जाम से रिलेटेड, वो बिल्कुल हमें पता होना चाहिए। अब देखिए अगर आपका कोई सजेशन, कोई सुझाव है तो आप मेरे को बिल्कुल मेल कर सकते हैं। मेल आईडी है civilian, civilian ninety six at the rate gmail dot com, आपको बिल्कुल नीचे मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन में देख लीजिए। अगर आपका कोई सजेशन है तो बिल्कुल आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है गाइज। तो देखिए इसी के साथ मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a awesome day.